Hello everyone, welcome back to my channel. तो मेरा नाम है भावना और आप लोगों का मेरे चैनल भावना इन USA में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को Happy Raksha Bandhan. और ये है मेरा छोटा भाई, तो हम दोनों ने वर्चुअली एक दूसरे को रक्षाबंधन विश कर लिया है। तो मैं जैसा आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाह रही थी। और इसका भी यूट्यूब चैनल है Travel With Thapliyal, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, तो आप ज़रूर चेक कीजिए। और अगर आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज की हमारी रक्षाबंधन की शुरुआत हुई है सुबह सुबह दाल पीसने से, क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ दाल के पकोड़े, जो हम हर त्यौहार पे करते हैं। हम जो भी आप लोग उत्तराखंड के होंगे या जो भी गढ़वाली लोग होते हैं, I think वो भी कुछ भी ओकेज़न होता है, कुछ भी त्यौहार होता है तो दाल के पकोड़े तो ज़रूर बनते हैं। भले ही मैं अमेरिका में हूँ, लेकिन मैं ये सब चीज़ यहाँ पे भी फॉलो करती हूँ। तो सुबह सुबह चाय बन रही है और उसके साथ दाल के पकोड़े बन रहे हैं और मैं बनाऊँगी पूरी भी। उसके बाद जो हम इस तरीके से रक्षाबंधन CELEBRATE करेंगे, तो मैं सबसे पहले भगवान जी को प्रसाद चढ़ाऊँगी। और जो भी राखी होती है, I think राखी का मुहूर्त तो एक बजे के बाद ही है, तो तब तक मैं जो भी प्रिपरेशन है वो सब कर लूँगी। और और हम वही फ़ोन में ही, अमेरिका में रह के बस यही होता है कि आप चलो फ़ोन से ही और वीडियो कॉल करके ही रक्षाबंधन CELEBRATE कर लेते हैं। अगर पास होते तो ज़रूर जाते। और हिमांशु भी अपने घर में बात कर रहे हैं, देखिए वर्चुअल सेलिब्रेशन हो रहा है। और अब मैंने फाइनली अभी तो मिठाई रख ली है और मैंने पूरी एंड पकौड़ी बना ली थी, तो सबसे पहले भगवान जी को रख लिया है। और अभी क्योंकि टाइम है तो वही है, हम सबसे पहले थोड़ा सोच रही हूँ कि मैं पहले लंच भी प्रिपेयर करके रख लेती हूँ, तो उसके बाद ही फिर हम जो भी मतलब ये सेलिब्रेशन स्टार्ट करेंगे। तो ये है। तो आज रक्षाबंधन स्पेशल लंच में बन रहा है पाव भाजी। तो उसके लिए मैंने ये चार आलू ले लिए, थोड़ा सा गोभी ले ली और गाजर मैंने काट के रख लिए, और जो येलो वाली शिमला मिर्च होती है वो और मटर। तो इन सबको मैं सबसे पहले बहुत ही सिंपल वे में बनाऊंगी और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो मैंने जितनी भी ये सब्जियां काट के रखी है, पहले मैं इनको इनमें जस्ट एक ही सीटी जो होती है वो लगाएंगे और ये अच्छे से जब उबल जाएंगी तो उसके बाद मैं इसको इन जितनी भी ये सब्जियाँ उनको मैश कर लूँगी। तो मैंने ये सब डाल दिया, थोड़ा सा मैं नमक डाली हूँ कि जिससे जल्दी से उबल जाए और हमारा जो टाइम है वो भी सेव हो जाए। तो मैंने रख दिया है। और तब तक जो भी मुझे फ्राई करने के लिए काटना है, जैसे अनियन हो गया और गार्लिक हो गया, टमाटर हो गया और मिर्च, ये सब मैंने काट के रख लिए हैं। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो आपको अनियन और जो टमाटर है वो थोड़ा सा ज़्यादा काटे, जिससे जो ग्रेवी होगी वो अच्छी सी बनेगी। मीन्स ग्रेवी तो नहीं, लेकिन जो भी आ, उस वैसे ही हम बोल सकते हैं कि जब हम फ्राई करेंगे तो अच्छे से उसका जो भाजी का जो टेस्ट होगा वो अच्छा आएगा। तो मेरी वो उबल करके रेडी हो गई है। तो अब मैं जो भी हम डालते हैं हींग, मसाले, जीरा, वो सब मैं इसमें डाल रही हूँ। और नॉर्मली मैं इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं करूँगी, जैसे कि आपको अभी दिख ही रहा होगा। तो अभी मैंने जीरा ये सब डाल दिया है। उसके बाद मैंने गार्लिक जो चॉप करके रखा था वो डाल दिया है। उसके बाद अनियन हो गया, तो इन सबको थोड़ा सा जो अनियन और गार्लिक है उसको अच्छे से मैं थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी जब तक वो लाइट ब्राउन नहीं होता है तब तक। और उसके बाद मैंने टू इसमें टीस्पून वो डाला जो गार्लिक जिंजर पेस्ट होता है। और उसके बाद मैंने जो भी ये आपके जो टमाटर मैंने चॉप करके रखे थे वो मैंने इसमें मिक्स कर लिए हैं और अच्छे से इसको थोड़ा सा पका लूँगी जो टमाटर होते हैं। उसके बाद जो भी हमें स्पाइसेस ऐड करने हैं जो हम नॉर्मली करते हैं, जैसे हल्दी हो गया और कोरिएंडर पाउडर हो गया, कि थोड़ा सा रेड चिली, तो ये सब मैंने इसमें मिक्स कर लिया है। और मैंने इसमें थोड़ा सा पहले ही मैंने इसमें थोड़ा सा जो किचन किंग मसाला होता है वो ऐड किया, लेकिन उसके बाद मैं अभी थोड़ी देर में जो पाव भाजी का जो मसाला होता है बस वही एक सबसे जो स्पेशल है वो बाद में ऐड करूँगी। तो अभी मैंने जैसे कि आपको दिख रहा होगा जो इतनी भी हमारी ये वेजी थी अच्छे से मैंने मैश कर ली थी क्योंकि अच्छे से बॉयल हो गई थी। तो बस अब इसको मिक्स कर लेना है और इतनी अच्छी अरोमा आ रही है खाने बावजी की, बिल्कुल मन हो रहा है बस सब जल्दी से खा लें। तो ये बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने लास्ट में डाल दिया इसमें पाव भाजी मसाला। तो बस हमारा जल्दी से बन गया है रक्षाबंधन का लंच। और सबसे मेन जो भाजी में होता है बटर, तो मैंने इसमें दो स्लाइस बटर ऐड कर ली है। तो ये तो सबसे मेन होता है। तो हमारी भाजी बन कर के रेडी हो गई है। अब हम पाव रेडी करेंगे और लास्ट में मैंने इसमें कसूरी मेथी ऐड कर ली। तो बहुत ही जल्दी बन गया। और मैंने अभी पैन रख लिया है जो पाव को इसमें थोड़ा सा सेकने के लिए। तो मैंने थोड़ा सा ऊपर से कोरिएंडर जो लीव्स होती हैं जिसे धनिया बोलते हैं थोड़ा सा डाल दिया। तो इससे जो पाव होते हैं उसमें बहुत ही अच्छा स्वाद आता है खाने का। तो भैया हमारा रक्षाबंधन का जो रक्षाबंधन स्पेशल लंच है वो आज पाव भाजी बना है। तो लंच बनने के बाद अब हम पूजा कर रहे हैं क्योंकि मुहूर्त हो चुका है। तो वही है, हम पूजा करने के बाद अपने आप ही अपने हाथ में राखी बांध लेंगे। तो भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ कि सब लोग बहुत ही अच्छे तरीके से हर त्यौहार सेलिब्रेट करें और भाई बहन का प्यार हमेशा बना रहे और हम सभी बड़ों का आशीर्वाद हम लोगों पे बना रहे। तो यही है। और बस अब हम फटाफट पूजा कर लेंगे, उसके बाद थोड़ा बहुत फ़ोटो शूट कर लेंगे और देखते हैं शाम को थोड़ा सोच रहे हैं बाहर निकलें। तो ये हिमांशु ने पहन ली है राखी और मैंने भी, और मैंने मेहंदी भी लगाई थी, ये देखिए कल रात। ये है मेरी मेहंदी। और अब मैं दिखाती हूँ अपना अपना जो लुक है, तो अभी मैं अच्छे से दिखाती हूँ। तो ये है मेरा लुक, मैंने साड़ी पहनी है आज।
और रायन ने पहना है ये कुर्ता, लेकिन उसने पाँच मिनट के लिए पहना, उसका उतार दिया क्योंकि उसको थोड़ा सा कंफर्ट नहीं लगता है। और ये है रायन की जो लास्ट ईयर रक्षाबंधन की वीडियो। तो उस समय रायन का मुंडन भी नहीं हुआ था, तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो मुझे लगा चलो आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। और बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने घर पे ही उस टाइम पे, क्योंकि कोविड बहुत ही पीक पे था तो हम बाहर से कुछ भी नहीं लेके आ रहे थे, तो मैंने घर पे ही नारियल के लड्डू बनाए थे, तो रायन वही खा रहा है। और अब तो बिल्कुल बड़ा हो गया है <laughs> और डांस भी कर रहा था वो गाने में। तो ये है उसके छोटे की जस्ट एक साल पहले की वीडियो। तो देखिए, तो हमने लास्ट ईयर भी इसी तरीके से सेलिब्रेट किया, लेकिन उस टाइम पे कोविड था तो कहीं बाहर भी नहीं जा सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत तो सही हो चुका है माहौल। तो हम सोच रहे हैं थोड़ा सा शाम को ऐसे ही निकल लें बाहर, तो थोड़ा दिन भी अच्छा लगता है कि चलो थोड़ा घूम के भी आ गए हैं, वही है। और फाइनली हम शाम को ऐसे ही थोड़ा घूमने आए थे, तो हमने सोचा चलो आप कुछ खा के ही चलते हैं। तो हमने पिज़्ज़ा ऑर्डर करवाया है और पिज़्ज़ा के साथ रायन को यहाँ पे पता है कि आइसक्रीम भी मिलती है, तो उसकी फेवरेट चॉकलेट आइसक्रीम है। तो पिज़्ज़ा फाइनली आ गया है और ये है रायन की फेवरेट, वो इसके लिए तो वो यहीं पे ज़रूर आता है। तो यह है चॉकलेट आइसक्रीम। तो अब वो हैप्पी है। तो फाइनली हम लोगों ने इस तरीके से रक्षाबंधन सेलिब्रेट किया। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें।